हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? सर आज की वीडियो काफ़ी टाइम बाद मैं लेके आया हूं जिसके अंदर आपके कोर्स से रिलेटेड कुछ मैं नई बातें बता पाऊं। तो आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है आपकी प्योरली आपके एग्ज़ाम को लेकर। आज की वीडियो एग्ज़ाम को लेकर। और सर इस वीडियो में जो हम डिस्कशन करेंगे, सर इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम करेंगे डिस्कस सर bcom. जनरली आपको तो पता ही है कि जैसे कि bcom के ही बारे में बोलता हूँ, और ये हम बात कर रहे हैं सर semester 2, ठीक है। अब semester 2 की हम बात करें तो semester 2 में सभी बच्चों ने datesheet देख लिया होगा। मैं आज आपको इस वीडियो में पूरी datesheet भी क्लैरिटी दे दूंगा। बहुत बच्चों को पता ही नहीं है कि भैया हमारा datesheet है क्या, वो परेशान रहते हैं। मैं उसको सिंप्लीफाई करके बता देता हूं जिससे आपका काम थोड़ा सा क्या हो पाए, आसान हो जाए, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर जो बेसिकली आपके 7 सब्जेक्ट है, ठीक है, जिसमें से मैं कोर सब्जेक्ट की बात करूं दोनों सेमेस्टर में, तो एक तो हमारा है कॉर्पोरेट अकाउंट और एक है कंपनी लॉ और एक है हमारा sir H R M human resource management. ये कोर सब्जेक्ट है। बाकी आपके वैक, सैक या फिर ए सी ई जो भी सब्जेक्ट्स हैं आपके, वो डिपेंड करता है कि आपको क्या दिया जा रहा है, चाहे रेगुलर, एस ओ एल और उसके हिसाब से। मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि सेमेस्टर 1 के अंदर ना bcom ऑनर्स का, semester 1 के अंदर bcom ऑनर्स का पेपर काफी टफ आया था। किसका सर? एफए का। सभी बच्चों को पता है, जिस बच्चे ने पढ़ा होगा सिर्फ उसी को पता चला होगा। पेपर काफी टफ आया था फाइनेंशियल अकाउंट का। और bcom में शुरू से यही रहा है कि अकाउंट्स का मेन फोकस रहता है, तो उसका पेपर थोड़ा सा वो टफ बना देते हैं। हाँ, प्रोग्राम का थोड़ा सा इजी आया था, लेकिन ऐसा नहीं कह सकते अब कैसा रहेगा। तो सर जो हम बात कर रहे हैं सर, हमारा ये कॉर्पोरेट अकाउंट, मैं पूरे bcom, मैं पूरे bcom की बात कर लूं, आपके पूरे bcom के अंदर एक सेमेस्टर में 7 सब्जेक्ट और 6 होते हैं, 42 सब्जेक्ट। 42 के 42 सब्जेक्ट में से अगर मैं, मेरे से कोई पूछता है ना कोई टफ सब्जेक्ट बता दो, तो मेरा मानना है कि सर सबसे टफ सब्जेक्ट ये है। सर इसके एक यूनिट में, ध्यान देना, एक यूनिट में, यूनिट 1 में सिर्फ 8 से 10 चैप्टर है। 8 से 10 चैप्टर तो यूनिट 1 अकेला ले जाता है, और ये सारे के सारे प्रैक्टिकल चैप्टर, चैप्टर हैं। यूनिट नंबर 2 की बात करें तो यूनिट नंबर 2 अपने आप में इतना मुश्किल हो जाता है, इसके अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट आ जाते हैं। फाइनल अकाउंट है सर, कैश फ्लो है सर, रेशियो है सर।
और यूनिट नंबर थ्री थोड़ा सा इजी है, यूनिट नंबर फोर अगेन मुश्किल हो जाता है आपका, एमलगमेशन, रिकंस्ट्रक्शन, और यूनिट फाइव इजी है। तो अगर मैं कॉर्पोरेट, हाँ कंपनी लॉ मेरे से कोई पूछेगा तो इजीली हो जाएगा। आज एक मार्च है, एक मार्च से बात करें datesheet आ चुकी है, तो मैं सिंपली अगर मैं लेके चलूं तो सर आपके पास ना सिर्फ और सिर्फ मार्च में तीस दिन, अप्रैल के अंदर तीस दिन और मई में पेपर है, तो मैं साठ और दस दिन में मई का जोड़ लूं तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ सत्तर दिन है। सत्तर दिन और सात सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट को दस दिन में खत्म करना, और मैं कहता हूं सत्तर दिन में तो कॉर्पोरेट अकाउंट भी खत्म करना एक पल को मुश्किल हो जाता है, अगर आप अच्छे से करना चाहो तो नहीं हो सकता। अभी हमने यहाँ पे चैप्टर जैसे भी है, ज्यादा चैप्टर नहीं, एक बैच जैसे भी हमने बना रखा है अभी फाउंडेशन, उसको बहुत स्लो और बेसिक लेके चल रहे हैं, जिसके अंदर बच्चे ने अगर इलेवन ट्वेल्थ कॉमर्स का भी बच्चा नहीं था या इलेवन ट्वेल्थ के अंदर उसकी अकाउंट्स वीक थी तो वो भी इसके अंदर आराम से आ सकता है। यूट्यूब पे वीडियो देखो आप सभी के लिए डेली डाल रहा हूं, अगर देखा जाए तो सत्रह अठारह पार्ट हो चुके हैं शेयर कैपिटल के, और अभी सिर्फ पहला चैप्टर चल रहा है यूनिट वन का, और यूनिट वन में कितने चैप्टर हैं सर? आठ से दस चैप्टर हैं, ठीक है ना। यूट्यूब पे मैं मैंने कहा कि भाई मैं यूट्यूब पे रेगुलर वीडियो लेके आऊंगा, लेकिन रेगुलर बहुत सारी क्लासेस डालनी पॉसिबल नहीं है semester 2 वालों के लिए। जिस दिन क्लास नहीं आए आप जरूर बोल सकते हो, मैं क्लास डेली डालूंगा यूट्यूब पे। ऐसा नहीं कि भैया मैं यूट्यूब वाले बच्चों के साथ और पेड वाले बच्चों के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन करूंगा, लेकिन हाँ पेड वाले के अंदर क्या होता है, यूट्यूब पे डालने का क्या होता है कि टॉपिक पूरा बना के डाल रहे हैं, एक टॉपिक डाल रहे हैं, ऐसे रॉ वीडियो नहीं डाल रहे, टॉपिक डाल रहे हैं। और, और जो लाइव क्लासेस है उसके अंदर ऐसा होता है कि दिन में मैं तीन घंटे की भी क्लास ले लूँ, दो घंटे की भी ले लूँ, डेढ़ घंटे की भी ले लूँ, चार घंटे, मुझे सिलेबस अच्छे से खत्म करना है। जो पेड वाले बच्चे और यूट्यूब वाले बच्चे, कई बार यूट्यूब से जो बच्चे आते हैं हमारे पास, जितने भी स्टूडेंट आते हैं बोलते हैं सर क्या डिफरेंस क्या है बताइए, आप तो यूट्यूब पे भी डाल रहे हैं। तो डिफरेंस मैं एक बार बता दूं सर, डिफरेंस यही रहता है कि आपको एक ओल्ड जो पुरानी रिकॉर्डेड है, जो हमने कर रखी है पहले से रिकॉर्डेड, चाहे टेन ईयर हो, जो लेटेस्ट रिकॉर्डिंग किया है, सारी की सारी वीडियो मिल जाता है। रेगुलर कॉलेज वाले तो देखो मैक्सिमम आ ही जाते हैं, तो रेगुलर कॉलेज के अंदर कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, रेगुलर कॉलेज वाले मैक्सिमम स्टूडेंट क्या होते हैं, आ जाते हैं। तो ओल्ड जितने भी बच्चे हैं वो सारे के सारे मतलब के यहाँ पे आ सकते हैं, जितने भी ओल्ड ओल्ड बच्चे कह रहा हूँ, ओल्ड वीडियोस मिल जाते हैं, टेन ईयर के मिल जाते हैं, प्लस आपको लाइव क्लास मिल जाता है। लाइव के अंदर जिनको डाउट नहीं होता है, मैं कहूंगा आपको नो नीड टू बाय, आप यूट्यूब पे पढ़िए। जिन बच्चों को डाउट होता है तो भैया डाउट तो क्लियर करने के लिए आपको आना ही पड़ेगा, क्योंकि यूट्यूब पे जितने भी चैट के कमेंट है वो मैं दे देता हूं। सर हमें कोर्स में एनरोल होना चाहिए नहीं, पहले हम datesheet एक बार चर्चा कर लें सर, datesheet देख लेते हैं सर। ये सिलेबस था हमारा, देखिए ये हमारा datesheet आपके सामने आ गया बिल्कुल। और datesheet में बात करूं तो किस किस का है सर, सैम टू के बच्चों का है, sol के बच्चों का है, रेगुलर का बच्चों का है और एनसी वेब वाले बच्चों का है।
SOL रेगुलर और एनसी वेब, तीन सेमेस्टर वाले बच्चों का ये पूरा का पूरा हमारा datesheet है। और इसके अंदर क्या है सर, 22 मई से एग्जाम स्टार्ट है और ये मैं प्रोग्राम की बात कर रहा हूं, ठीक है, तीनों का एक ही दिन पेपर होना है। पहला जीई, अब जीई में हर किसी के पास जनरल इलेक्टिव में हिंदी इंग्लिश जो भी दे रखा हो, कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है। 29 मई को आपका कॉर्पोरेट अकाउंट एग्जाम है, आपको इसमें थोड़ी छुट्टी मिल गई है 22, और ये जो datesheet है वो अभी आया है, ये टेंटेटिव है। तो टेंटेटिव datesheet को बच्चे ये मान लेते हैं कि सर ये तो ऐसे ही दे रखा है, नहीं जी नहीं, ऐसा ही नहीं है, इसी के आसपास की datesheet और ऐसे ही आने वाली है आपकी। कॉर्पोरेट अकाउंट आपका 24 तारीख को है, सबसे मुश्किल पेपर। फिर आपका कंपनी लॉ आपका जून में है, मई के बाद 29 मई, सॉरी मैंने 24 तारीख बोला, 29 मई के बाद 24 जून को, चार जून को, यानी इसमें भी थोड़ा टाइम मिल गया। कंपनी लॉ, कंपनी लॉ मेरे से पूछो ना तो मैं बोल रहा हूँ आपको ज्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा, आप इजीली रिलैक्स होके कर सकते हो। पूरा का पूरा कोर्स मैंने रिकॉर्ड करके भी डाल दिया और यूट्यूब पे भी वीडियो डाल ही रहा हूँ। इसके बाद अगर मैं बात करूं एचआरएम की बात करूं तो एचआरएम में आपको थोड़ा कम टाइम इसमें लगेगा और बाकी ये सब्जेक्ट, इसमें सारे पांच सब्जेक्ट को मिला दो, छह सब्जेक्ट को सॉरी, और अकेला इससे तो मैं बोलूंगा ये भारी पड़ने वाला है कॉर्पोरेट। पहले मैं बता दूं इस चीज को, एफए जितना था ना उसका तो टेन टाइम मुश्किल कॉर्पोरेट है, ये बात को ध्यान रखिएगा आप। तो बहुत बच्चे हैं ना सोच रहे हैं कि ट्वेल्थ वाला है ये है और कर लेंगे हम, बाद में देख लेंगे। तो बाद में अगर आप इसमें पूछोगे सर पास होने के लिए क्या है, तो मेरे पास कोई इसके लिए रूल नहीं है कि भैया आप, आप देख लो कैसे कर सकते हो, मैं तो बस इतना है कि बता सकता हूँ। सर अब कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ऑनर्स वालों का भी datesheet बता दो। देखो ऑनर्स वाले बच्चों का इसके अंदर ऑनर्स के अंदर sol की अलग datesheet है और रेगुलर की अलग datesheet है। sol का 25 मई से स्टार्ट है, फिर 15 जून, फिर 20 जून और फिर 22 है, फिर 24 है, 26 है, 28 है। इसके अंदर जो कंपनी जो हमारा कॉर्पोरेट अकाउंट है पहला ही पेपर दे दिया। ये थोड़ा सा मान के चलो एडवांटेज रहता है कि पहला पेपर होता है तो हम उसकी अच्छी प्रिपरेशन करते हैं, लेकिन अगेन सभी में से बोलूंगा तो आ, मुश्किल यही है। फाइनेंस फॉर एवरीवन भी एक अच्छा सब्जेक्ट है और एक फाइनेंशियल लिटरेसी भी दिया हुआ है, आ, वो सर दूसरे सेमेस्टर में वो तो कंपनी लॉ ये ये datesheet है। प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स जिसने लिया है उसके पास होगा। इसके बाद ऑनर्स रेगुलर वाले बच्चों का हमारा कॉर्पोरेट का 27 है। अब ये देखो ये 25 है, ये 27 है, यानी रेगुलर वाले बच्चों को पेपर देखने को मिल सकता है कॉरेस्पॉन्डेंस वाले बच्चों का। अभी फाइनल datesheet आना बाकी है। बाकी ये आपका जो अभी तक datesheet अपलोड करा है दिल्ली यूनिवर्सिटी में, मैंने उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो आप मान के चलिए मैं टेंटेटिव 22 मई, 25 मई और ये सारा का सारा कंपनी लॉ एचआरएम आपका ये मैं पीडीएफ भी टेलीग्राम पे डाल दूंगा। तो मैं मान के चल रहा हूं और यहाँ पे 22 मई, टेंटेटिवली 22 मई से आपके पेपर स्टार्ट हो रहे हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि आपके पास जो समय बचता है ना सर, समय बड़ा कम बचता है, 70 दिन, और ज्यादा से ज्यादा कोई बोलेगा सर 22 मई से 10 ही दिन ले रहे हो आप, तो 80 दिन मान लो, ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा।
तो मैं आप सभी बच्चों को यही बोलना चाहता हूँ, आप कहीं भी पढ़िए, ऐसा नहीं है कि आप इस चैनल पे हैं तो सर के साथ ही जुड़ के पढ़ना है, आप कहीं भी पढ़िए और बिलीव आप अपने आप पे करिए। ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होगा semester 2। सेमेस्टर 1 में तो आप बहुत परेशान थे, क्यों परेशान थे सर, कहाँ पढ़ना है, नहीं पढ़ना, पेपर कैसे देना है, कॉलेज है। अब थोड़ा बहुत आपको सब कुछ पता चल चुका है सर। रिजल्ट आपका आएगा, एग्जाम जब ड्यूरेशन बिटवीन आएगा रिजल्ट। आप जहाँ मर्जी पढ़ रहे हो अच्छे से पढ़िए और कॉर्पोरेट अकाउंट की कोचिंग जरूर लीजिए। मैं आप सभी को कहूँगा जो बच्चे सीए वगैरह कर रहे हैं, अगर सीए इंटर में है तो उनको लेने की जरूरत नहीं है, और जो बच्चे सीए वगैरह नहीं कर रहे हैं, सीए इंटर फाउंडेशन वालों को तो लेना ही पड़ेगा, फाउंडेशन का कुछ है ही नहीं। और जो बच्चे मान लेते हैं हम बात कर रहे हैं कि कहीं नहीं पढ़ रहे हैं और दूसरा साइंस बैकग्राउंड के हैं या आर्ट्स बैकग्राउंड के हैं, तो उन सभी के लिए मैं कहूँगा कि भैया आप कोचिंग आसपास ले लीजिए ऑफलाइन। हमारा ऑनलाइन कोचिंग चलता है, ऑफलाइन का कोई ऐसा मैनेजमेंट नहीं है। ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं जिसके अंदर लाइव पर्टिकुलर डाउट सेशन सारी चीज़ें रहती हैं। बहुत बच्चे लेते भी हैं, जो बच्चे ले रहे हैं वो बताएंगे भी सर एक तो लाइव क्लास मिलती है आपको, टाइमिंग क्या रहता है सर, फाइव टू सेवन ले रहे हैं, अभी थोड़ा सा टाइम चेंज करेंगे इसको, ठीक है ना। प्लस आपको जो लाइव लिया वो सारा का सारा आपको रिकॉर्डेड भी मिल जाता है, और प्लस आपके सारे के सारे नोट्स भी मिल जाते हैं इसके अंदर, और सर प्लस इसके अंदर आपको डाउट के एक नंबर भी मिल जाते हैं। ये चीजें हमारे लाइव में है। जो बच्चा थोड़ा सा वीक है मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि आप ये ले लीजिए। जो बच्चा इंटेलिजेंट है नो नीड टू बाय, आप सिर्फ यूट्यूब पे आप जुड़े रहिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा वीडियो डालने की। जो बच्चा इंटेलिजेंट है, इंटेलिजेंट का इन द सेंस उसको कॉन्सेप्ट क्लियर है कंपनी अकाउंट का पूरा का पूरा, अगर ट्वेल्थ की सेकंड बुक आपको बहुत अच्छे से आती है तो आप कहीं ना कहीं कर पाओगे। अगर ट्वेल्थ की सेकंड बुक में आपका बहुत हाथ तंग था, सेकंड और थर्ड दोनों की बात कर रहा हूं, तो, तो भैया आपको मेरे हिसाब से लाइव क्लास डाउट वगैरह की बहुत जरूरत पड़ेगी। नियर बाई ऑफलाइन ढूंढ लीजिए, नहीं मिलता तो आपको मेरे से आप लाइव ले सकते हैं, जिसके अंदर पूरा आ, जो है जिसका पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगे उससे जुड़ सकते हैं। तो टाइम वेस्ट मत करिए, बस दिन निकलता जाएगा, कल निकल जाएगा, आज भी निकल गया समझो, अब जब तक वीडियो देख रहे होगे दिन निकल जाएगा। तो पढ़ना स्टार्ट करिए प्लीज, आप अपने करियर के साथ बिल्कुल भी मत खेलिए, बहुत कम समय बचा है। तो यही बताना था। Thank you so much, hopefully आप मेरी बातों को समझ पाओगे। और कोर्सेज का कुछ बच्चे प्राइस भी पूछते हैं सर कोई नया चैप्टर, न्यू चैप्टर अभी स्टार्ट होने जा रहा है, और प्राइस जो है वो सिर्फ और सिर्फ, ओहो ये कलर कैसा आ गया, सिर्फ और सिर्फ फाइव, शायद सिर्फ और सिर्फ कितने सर, सिर्फ और सिर्फ आपके five double five four double nine, four double nine का कोर्स का प्राइस है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर सारे कोर्स हैं, सिर्फ ईच सब्जेक्ट है, ये एक सब्जेक्ट का है, ठीक है ना, ईच सब्जेक्ट एक सब्जेक्ट का प्राइस है। सर मंथली है क्या? नहीं, ये पूरे पूरे कोर्स की फीस होती है टिल आपके मई में पेपर हो, जून में पेपर हो रहा है, पूरे उस टाइम की फीस रहती है। ज्यादा डिटेल में अगर कोर्स के बारे में जिस बच्चे को पूछना है, डिस्क्रिप्शन में एक मोबाइल नंबर गिवन है, उस पर आप WhatsApp करके सारी डिटेल, सारी जानकारी अपने आप पूछ सकते हैं कोर्स से रिलेटेड। और अब तो एप्लीकेशन में बहुत सारे फीचर्स डाल दिए हैं बच्चों को, मतलब कि टेस्ट वगैरह सब कुछ है उसके अंदर, ठीक है ना।
तो बस वो जब तक आप गो थ्रू नहीं करेंगे, मैं बताता बताता थक जाऊंगा, फिर आप सोचोगे पता नहीं क्या क्या बता दिया। तो जब आप एनरोल करोगे तो पता चलेगा। और जो बच्चे यूट्यूब पे हैं, हमारे यूट्यूब फैमिली, वो यूट्यूब पे जुड़े रहें यार। लेकिन जब यूट्यूब पे हो तो सब्सक्राइब भी आपका करना एक लाइबिलिटी है। मेरी लाइबिलिटी क्या है सर? आपको अच्छे सही टाइम पे कंटेंट डिलीवर करना। आपकी लाइबिलिटी है इसको सब्सक्राइब करना और जल्दी से जल्दी चैनल को आगे लेके जाना और अपने दोस्तों को शेयर करना। भाई तू कुछ नहीं कर रहा, ऑफिस में जा रहा है, वीडियो देख ले, यूट्यूब से ही पढ़ ले भाई, कुछ तो कर लेगा। तो अपने दोस्तों को, चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉयज हो, आपने मोटिवेट करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और क्लासेस आपकी ऐसी आती रहेंगी।